तो आज हमारे संजू भाई भी तैयारी कर रहे हैं दिल्ली जाने की, कल वो भी दिल्ली चले जाएंगे। तो उनकी पैकिंग तैयारियां माल्टे वाल्टे रखे जा रहे हैं। दिल्ली में होते तो लोग खाली कर देते एकदम।
को ढोंगोनी पूजी मैन कै डांडानी गोमी क्वाखे।
वह गाड़ी से चले जाएंगे तो भाई दिल्ली पहुंच जाएंगे तो कॉल जरूर करना।
हाँ। आस, आंसू की शादी में मिलेंगे फिर।
और और फिर फौजी साहब। आज देखिए पहाड़ों में ठंड का माहौल काफी हद तक बढ़ गया है। हे, हे मेरे ब्यूटीफुल Family, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ एकदम राजी खुशी होंगे। मैं अशोक रावत स्वागत करता हूँ आपका देवभूमि uttarakhand के इन खूबसूरत गांव गलियारों और पहाड़ों में। तो आज बिल्कुल भी धूप नहीं है, आज लग रहा है कि ठंड क्या चीज होती है, क्योंकि आज बिल्कुल धूप नहीं है अभी तक तो। अब बाद में आएगी उसका पता नहीं, पर लेकिन पूरे बादल लगे हुए हैं, देख सकते हो पूरे बादलों से भरा हुआ है। तो चलिए जी, आज सुबह सुबह के साढ़े आठ बज रहे हैं और आज जाना हमने फिर से एक बार लकड़ी लेने के लिए। सामने एक पेड़ गिरा हुआ है, वहाँ गेमर पहुँच गया है, देख सकते हो। बिल्कुल सूखा पेड़ है, तो उसको फाड़ के लकड़ी लेकर आना है, क्योंकि वो भी पड़े पड़े खराब हो रहा है, तो इससे अच्छा फाड़ के जलाने के लिए लेकर आ जाएं। ये जी आज के दिन की शुरुआत करते हैं। उससे पहले एक ही बात कहना चाहूंगा, हमारे जीजाजी मोहन सिंह नेगी गराम कोला, और आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से मैं यहाँ तक पहुँच पाया हूँ। अगर आप लोगों ने और बजरंगबली के भक्तों ने चाहा तो और भी आगे जाएंगे। तो बोलिए मेरे साथ जय श्री राम। तो चलिए जी आज के दिन की शुरुआत करते हैं। तो आज हमारे संजू भाई भी तैयारी कर रहे हैं दिल्ली जाने की, कल वो भी दिल्ली चले जाएंगे। तो उनकी पैकिंग तैयारियां माल्टे वाल्टे रखे जा रहे हैं और शाम को हम मिलेंगे वैसे ही मंदिर में और उनसे एक फिर जाते वक्त एक प्यारा सा गीत सुनेंगे, क्योंकि आप लोगों को उनका आवाज़ और गीत काफ़ी पसंद आया। तो फिर से एक बार सुनेंगे उनका क्या कहना है, ये सारी जानकारी भी लेंगे। मन तो नहीं करता किसी का भी, एक बार जो पहाड़ों में आ जाता है दोबारा उसका मन नहीं करता पहाड़ से जाने का, पर लेकिन क्या करे, वही है कि बाल बच्चे भी तो पालने हैं, उनका स्कूल भी देखना है। तो चलिए आज शाम तक बने रहना वीडियो में, संजू भाई के एक आखिरी गीत भी सुनाएंगे, उसके बाद संजू भाई पैकिंग हो चुकी है और कल दिल्ली भी चले जाएंगे। तो चलिए जी, देख सकते हो पाला कितना पड़ा हुआ है, बिल्कुल देख सकते हो घास पूरी गीली हो रखी है और धूप हल्की सी सामने दिख रही है, हल्की सी, बिल्कुल हल्की सी।
ये है जी वो सूखा पेड़ जिसे गेमर काट रहा है, बहुत टाइम पहले गिर गया था ये, तो पड़े पड़े खराब हो रहा है, सड़ रहा है, तो इससे अच्छा हमने सोचा है कि इसको फाड़ फूड़ के लेकर घर ले जाए। देख सकते हो गेमर रेप बना रहा है इसके, इसको फाड़ते हैं और फिर चलते हैं घर की तरफ। फूट रही है लकड़ी, सुबह से आ रखा है तूने, क्या कर रहा तूने?
अभी तो होती है पाँच मिनट में।
झूठ मत बोलो यार, तुम सुबह से आ रखे भाई, और तुमने इतना ही फाड़ा, ये रेप बना रहे हो तो इससे फाड़ी देते इससे अच्छा है। कुल्हाड़ी सही चल रही है? तुमने इतने सारे देख सकते हो, ये पूरे फाड़ लिए हैं। और अब हल्की धूप आ गई है ऊपर से, देख सकते हो पहाड़ों के बीच, पेड़ों के बीच से दिख रहे हैं सूर्यदेव, और इतने फाड़ लिए हैं। और इसके बाद चलेंगे हम घर की तरफ। ये देख सकते हो इसने लगा दिए बिटकी, ली चलो मौसम का झूठ नहीं बोल यार। और मैं ले जाऊंगा ये, और ये ले जाएगा ये, और फिर एक घात और आएंगे, एक राउंड और आएंगे, और फिर ये सारा ले जाना है ये। एक बार रख के आ चुके हैं लकड़ी, और अब हमारी पूरी फौज जा रही है लकड़ी लेने के लिए। और ये देख सकते हो दिल्ली में होते तो लोग खाली कर देते एकदम, ये चूते आधा काटे आधा वही छोड़ा, पूरा तोड़ो था।
केला काट्छ नि केल काटो केल काट।
ये देख सकते हो पूरे, देखो कितने टपक रहे हैं, कोई नहीं खाता इनको।
हम्म आता
ये देख इसने आधा खा दिया और आधा वहीं छोड़ दिया। देखो ये पागल है चलना
आ देखो
तो क्या गए जाए
मैं गाछ का ये देखिए के लोग फूट बने इसमें
के बनी छ कुमरुल बाबा सीधे सॉल बनी जा तू तो। तो चलिए जी एक और एक गात और लेकर आते हैं। और अब मौसम लगभग मतलब बादल लगे हुए हैं, हल्की हल्की धूप है चारों तरफ, ये देख सकते हो। चलिए जी आ चुके हैं घर पे और चाय वाय पी रहे हैं, देख सकते हो। हम्म।
कुकुर बैठे सिधै कुकुर लगे नि सरे और के
हैं? कुमुरला की कल वह घास पड़ो घुसे।
अरे कर बार बोरल तो बार मेरा
हम्म। और पानी हो रहा है गर्म, आज धूप देख सकते हो लगभग गायब ही है, क्योंकि आज पूरे बादल लगे हुए हैं। अब इसके बाद नहाना धोना भी करेंगे। और खाना में क्या बनना आज?
आलू खिचड़ी भात।
आलू की खिचड़ी और भात। ये स्कूल नहीं गया था?
छुर्ची।
क्या एक छोटी सी। चलिए जी नहाना धोना करते हैं और उसके बाद खाना पीना करेंगे और फिर शाम को भाई से भी मिलेंगे, संजू भाई से। तो चलिए जी एक बज चुके हैं, आज बने हैं आलू की खिचड़ी और भात फर्स्ट क्लास। और मौसम देखिए अभी भी बादल छटे नहीं है और सूर्य देव भी आज छिप छिप के दर्शन दे रहे हैं। तो अब आलू की खिचड़ी और भात पहाड़ों में मस्त खाते हैं और उसके बाद सीधे शाम को मिलेंगे मंदिर में, संजू भाई से विदाई लेंगे और एक प्यारा सा गीत भी सुनेंगे। तो चलिए बने रहेगा, अब सीधे मिलेंगे आपको मंदिर में खाना वाना खाने के बाद। देखिए शाम का माहौल बिल्कुल सूर्यास्त हो रहा है सामने बिल्कुल। और रुक जा, हम भी आना था भाई, ये देख सकते हो। और संजू भाई से आखिरी विदाई लेते हुए हम, और संजू भाई दर्शक आपका इंतजार कर रहे हैं, आप ऐसे मुस्कुराते हैं तो दर्शकों का दिल जीत लेते हैं। तो आपने वादा किया था कि हम शाम को एक गीत सुनाते हुए uttarakhand को विदा करेंगे और हो सकता है कि अगली बार फिर दोबारा आएंगे अगर आप लोगों का प्यारा सपोर्ट मिला तो।
भाई ठंड लाउणु यार
तो संजू भाई एक छोटा सा हो जाए बस, दो लाइन ज्यादा नहीं।
अरे बोला ठंड लाउणु छ
जो तुम अभी गाना चाहे लीड में सुनना चाहे मैं क्या फिर नरेंद्र सिंह नेगी के चाहे एक।
के गाना सुना छ अच्छा। को ढोंगो नी पूजी मैन कै डांडा नी गोमी क्वाखेरी नी खाई भेजी ते माँ क्या बताऊं। बालापन माँ बे बाब नांगू छोड़ी गेनी
तो गाने गाने।
डालुआ उस छोड़ी गेनी ना आंसू पूंदीन कैन नान बुथ्यों मी क्वाखेरी नी खाई भेजी तुए माँ क्या बताऊं।
वाह वाह, धन्यवाद भाई जी। और हम दुआ करते हैं दर्शकों से भी कि आपको कुछ यादें ताज़ी हुई हो uttarakhand की, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और संजू भाई से हम भी विदा लेते हैं क्योंकि समय हो चुका है रात का और हम भी जा रहे हैं। संजू भाई कल सुबह गाड़ी से चले जाएंगे, तो भाई दिल्ली पहुंच जाएंगे तो कॉल ज़रूर करना।
हाँ आस, आंसू की शादी में मिलेंगे फिर।
और और फिर फौजी साहब की जो शादी है हमारे यहाँ, फिर भाई आएंगे। और हम खुद मैं भी जनवरी तक देखता हूँ अभी, अगर आप लोगों का प्यारा सपोर्ट मिलता रहेगा तो uttarakhand की खूबसूरती और uttarakhand के ऐसे लोकप्रिय गीत हम सुनाते और गाते भी रहेंगे, आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो आज भाई बोलेंगे।
वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें और शेयर करें।
और शेयर करें। और अगर भाई की वीडियो वायरल हो जाती है तो फिर भाई के साथ हम दिल्ली चले जाएंगे।
पार्टी के।
और बताइए, हम दिल्ली चले जाएंगे भाई की वीडियो।
नहीं होगी तो मैं पलान दाने पोड़ तोड़ जन।
<laughs> तो मैं अशोक रावत मिलूंगा आपको अगली किसी नई लोकेशन नई वीडियो में। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, जय uttarakhand and love you all.
जय Devbhoomi.